नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप सब लोग अपने घर पे कुशल मंगल होंगे और समय का सदुपयोग कर रहे होंगे। ठीक है, तो हमने इससे पहले एक वीडियो डाला, अपलोड किया था जिसमें मैंने इंट्रोडक्शन ऑफ लॉजिकल रीजनिंग लिया था। तो उस वीडियो में कुछ प्रॉब्लम आई है, तो एक एक करके उन प्रॉब्लम पे बात करते हैं, फिर आगे स्टार्ट करेंगे। कुछ स्टूडेंट का कहना था कि सर वीडियो थोड़ा ब्लर हो रहा है। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं भी आप लोग की तरह घर पे ही हूँ, ठीक है, और घर से ही वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, मोबाइल से ही वीडियो बना रहा हूँ, तो थोड़ा बहुत टेक्निकल इश्यू हो सकता है। बाकी मैं आज कोशिश करूँगा कि ना हो, तो आप लोग भी कोऑपरेट करने की कोशिश करें। सेकंड प्रॉब्लम ये आई थी कि बच्चे पूछ रहे थे कि सर क्या ये वीडियो सिर्फ नेट के लिए ही है? तो इसका जवाब ये है कि देखिए, लॉजिकल रीजनिंग जो है वो बैंकिंग, एसएससी और यूपीएससी, C-SAT सब में आता है। तो बच्चे, मैं जीरो से लेकर आपको हीरो तक बनाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। वो आपकी थोड़ी सी मेहनत है कि आप लोग प्रीवियस ईयर पेपर देखें और ये देखें कि जो मेथड मैंने बताए हैं कि उससे वो सॉल्व हो रहे हैं या नहीं हो रहे। और कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप लोग मेरे को कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। आपके कमेंट ही मेरे को ऊर्जा प्रदान करते हैं, ठीक। तो स्टार्ट करते हैं। तो बच्चे, जो आज हमने जो चैप्टर लिया है वो है सिलोजिज्म, जिसे न्याय निगमन या फिर न्याय वाक्य बोलते हैं। थोड़ा सा थ्योरी से इसका बेसिक स्टार्ट करके फिर आगे स्टार्ट करेंगे। पहला अगर थ्योरी देखा जाए, इसकी डेफिनेशन ली है मैंने, a form of arguing in which two statement are used to prove that a third statement is true. ठीक है, मतलब ये एक प्रकार का तर्क वितर्क है जिसमें दो कथनों का तीसरे कथन की सत्यता को प्रमाणित करने के लिए किया जाता है। थोड़ी टेक्निकल डेफिनेशन हो गई, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि इसमें दो स्टेटमेंट या दो से ज़्यादा स्टेटमेंट हो सकती हैं जिसकी सहायता से आप तीसरी स्टेटमेंट जो कि एक कंक्लूजन है उसको प्रूव करने की कोशिश कर रहे होते हो, ठीक है। थोड़ा और टेक्निकल जाते हैं जो हमारे एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। A syllogism is a kind of logical argument that applies deductive reasoning. बच्चे, ये आपके एग्जाम में आ रखा है कि सिलोजिज्म क्या होता है, इंडक्टिव होता है या डिडक्टिव होता है। तो ये डिडक्टिव रीजनिंग है। इंडक्टिव डिडक्टिव मैं आगे आपको बताऊंगा कि क्या होते हैं, पर अभी आप ये याद कर लीजिएगा, ठीक है। To arrive a certain To arrive at a conclusion based on two or more proposition that are asserted or assumed to be true. ये सेकंड डेफिनेशन में थोड़ा और क्लियर होता है कि हम दो प्रिपोजिशन या दो से ज़्यादा प्रिपोजिशन के हेल्प से किसी एसर्टेड या फिर एक एज्यूम्ड कंक्लूजन पे पहुंचते हैं। देखिए एसर्टेड हमने कंक्लूजन में लिया था और एज्यूम्ड जो मैंने पिछले चैप्टर में आपको मेंशन किया है कि इन्फ्रेंस वाले सेंटेंस होंगे हमारे पास, इन्फ्रेंस मतलब एज्यूम्ड करना, तो वो भी हमारा यही टॉपिक होगा। ठीक है, तो इसमें हमारे पास दो टॉपिक हो जाएंगे, एक तो एसर्टेड वाले और एक हमने जो इन्फ्रेंस वाला बताया था। ठीक है, तो दो स्टेटमेंट को लेके जब आप किसी कंक्लूजन पे पहुंचते हैं तो वही सिलोजिज्म होता है। इसको अरिस्टोटल ने जो डिफाइन किया है वो किस तरीके से किया है, देखिए उन्होंने एक मेजर प्रीमाइस और एक माइनर प्रीमाइसेस ले लिया और उससे वो एक कंक्लूजन पे पहुंचे। ठीक है, एक मेजर प्रीमाइस जो था वो जनरल जनरल प्रीमाइस है, जैसे all man are mortal, major premise मतलब ये सभी के लिए है, सबको पता है कि ऑल मैन आर मॉर्टल, सभी नश्वर हैं। एक माइनर प्रीमाइसेस लिया कि सोक्रेटिस इज अ मैन, सुकरात जो है कि एक मैन है। इस दोनों प्रीमाइसेस से एक कंक्लूजन क्या पहुंचा, वैलिड कंक्लूजन क्या पहुंचा, सोक्रेटिस इज मॉर्टल, सुकरात क्या है, मॉर्टल है। तो इस टाइप से हमें कुछ इन्फ्लुएंस या फिर सिलोजिज्म देखने को मिलेंगे। तो आइए दोस्तों इसका कुछ प्रैक्टिकल पार्ट देखते हैं। देखिए प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो होंगे हमारे पास वो वेन डायग्राम से हम उसे करेंगे। ठीक है, यहाँ पर हमारे पास सिर्फ दो टाइप के क्वेश्चन होते हैं, एक तो होता है ऑल और एक होता है सम। ठीक है, ऑल के अंदर देखिए आपको स्टेटमेंट कैसे भी मिल सकती है, जैसे एवरी या फिर हंड्रेड परसेंट करके। ठीक है, और सेकंड सम को मैं मैनी, एटलीस्ट कुछ इस टाइप से हमें सेंटेंस मिलेंगे जो हम एग्जाम्पल में भी करेंगे। पहले एक एक करके समझते हैं कि हमें किस तरीके से क्वेश्चन को करना है। देखिए ये कुछ स्टेटमेंट है, जैसे कि all A's are B, all B's are C, all C's are T. ये एक स्टेटमेंट है। बच्चे हमें सिलोजिज्म के क्वेश्चन को देखते ही सबसे पहले स्टेटमेंट पढ़ने के बाद हमें स्टेटमेंट के द्वारा एक डायग्राम बनाना है। ठीक है, वो कैसे होगा, जैसे all A's are B, all A's are B, सारे ए बी हैं, ऑल बीज आर सी, तो डायग्राम कुछ ऐसे बनेगा। ठीक है, all C's are D, diagram कुछ ऐसे बनेगा।
तो student all A's are B, all B's are C, all C's are D का डायग्राम कैसे बनेगा? ऐसे बनेगा। और जब भी इस टाइप का डायग्राम बनता है तो हमारे कंक्लूजन इससे क्या हो सकते हैं? देखिए, जब भी आप नीचे से ऊपर जाते हैं, नीचे से ऊपर जाते हैं, तो आप लोग फॉलो करेंगे ऑल। मीन्स क्या है? मीन्स ये है कि इसके कंक्लूजन क्या हो सकते हैं? इसके कंक्लूजन हो सकते हैं all A's are B C D, all B's are C D, all D's are E. Okay, अब इसमें और क्या कंक्लूजन हो सकते हैं? देखिए, नीचे से ऊपर तो ऑल फॉलो करना है और ऊपर से नीचे you have to follow some. Some means इसमें और कंक्लूजन होंगे सम के। It means some D's are C B A, some C's are B A, some B's are A. It means इस डायग्राम के दो कंक्लूजन हमने देखने हैं, नीचे से ऊपर ऑल, ऊपर से नीचे सम। ठीक है, इसको थोड़ा और अच्छे तरीके से समझाता हूँ सेकंड एग्जांपल से। देखिए, सम एज आर बी, इसमें क्या करना है, some A's are B, some B's are C, some B's are C. देखिए, बी का कुछ पार्ट सी में है, ए का कुछ पार्ट बी में, तो कुछ वाला कि कुछ ए बी है, कुछ बी सी है, ये दिख रहा है। सम सीज आर डी, तो सम सीज आर डी का डायग्राम ऐसे बनेगा। ठीक है, तो इसको इसके कंक्लूजन क्या हो सकते हैं? जब भी सम की कंडीशन होगी तो वहाँ कोई ऑल का रिलेशन नहीं होगा, तो सम के ही केस होंगे। पर इसमें देखिए ए का पार्ट बी में है, बी का पार्ट ए में है, तो हम कह सकते हैं सम एज आर बी, ये हमारा कंक्लूजन होगा, सम बीज आर ए, ये हमारा कंक्लूजन होगा। पर सी का कोई भी पार्ट ए में नहीं है, तो सी का कोई पार्ट आप इसमें ए में नहीं ले सकते, तो कंक्लूजन भी इसमें नहीं होगा। पर सी का पार्ट बी में है, डी में है, तो some C's are B, some C's are D, ये हमारे कंक्लूजन होंगे। इट मीन्स कंक्लूजन हमारे क्या हो सकते हैं यहाँ पर?
Some A's are B and some B's are A. ऐसी some B's are C, some C's are B and some C's are D, some D's are C. तो इस सेकंड वाले डायग्राम से आपके ये कंक्लूजन निकल सकते हैं। ये किसका हो गया? ये सेकंड कंक्लूजन हमारे क्वेश्चन का हो गया। अब थर्ड देखते हैं। देखिए इसमें क्या बोला, ऑल एज आर बी। तो ऑल एज आर बी का डायग्राम कैसे बनेगा? All A's are B, all B's are C, all B's are C, some C's are D. देखिए स्टूडेंट, यहाँ सी में डी का रिलेशन है तो आप सी को डी को इनमें नहीं ले सकते, ठीक है। माना ये ऑल का रिलेशन है, पर मैंने आपको ऊपर बताया था कि इसमें ऊपर से नीचे सम होता है, इसलिए डायग्राम हमने इस तरीके से बनाना है। फिर आगे है नो डीज आर ई, तो डायग्राम ऐसे बनेगा, डी का ई से कोई रिलेशन नहीं है। बस थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इसमें डी का ई से रिलेशन नहीं है, पर इनसे तो रिलेशन है ना, इनसे तो मना नहीं करा ना। तो डी का इनसे रिलेशन, डी, डी का ई से रिलेशन नहीं होगा, पर ई का सी से, बी से और ए से, इन तीनों से रिलेशन होगा, ठीक है। आगे जब हम क्वेश्चन करेंगे तो समझेंगे। एक नेक्स्ट, नेक्स्ट केस हमारे पास आता है आइदर केस। आइदर केस बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट है, ये किसी ना किसी एग्जाम में आपको जरूर मिलेगा। इसे मैंने दिया है यस नो कंडीशन। मीन्स क्या है, देखिए इसमें आपको डायग्राम बनाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको किसी भी कंक्लूजन में यस और नो की कंडीशन मिलती है तो आपका आंसर होता है आइदर फर्स्ट और सेकंड। समझाता हूँ ये है क्या। मान लीजिए ये है A's, some A's are B and some A's are not B. कुछ ए बी है और कुछ ए बी नहीं है। मतलब पहले अपनी बात को हाँ कहना और फिर अपनी बात को ना कहना। जब भी ऐसी कंडीशन आपको मिलती है तो आप इसे बोलेंगे आइदर का केस, ठीक है स्टूडेंट। तो आगे कंटिन्यू करता हूँ। ये बस एक मैंने स्ट्रक्चर बनाया है जिससे आप लोग इन क्वेश्चनों के टाइप को समझ सको, ठीक है, ओके स्टूडेंट। इसी के आगे थोड़े अगर एडवांस क्वेश्चनों की बात करें तो हमारे पास दो केस और आते हैं, एटलीस्ट और पॉसिबिलिटी, ठीक है। इनको मैं बहुत एक इजी मेरा अप्रोच है नहीं करने का। देखिए एटलीस्ट जहाँ भी आपको स्टेटमेंट में लिखा हुआ मिलेगा इसे आप स्वयं पढ़िएगा।
फॉर एग्जाम्पल लिखा हुआ मिलता है, जैसे ये क्वेश्चन है कि सम एज आर बी, वहाँ पर आपको मिलेगा at least some A's are B. तो ऐसी कंडीशन में आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको एटलीस्ट को सम ही पढ़ना है, ठीक है ना, उसका मतलब ही वही होता है, ठीक है। और पॉसिबिलिटी के केस में कंक्लूजन में आपको जो सम वाला केस है उसे ऑल में पढ़ना है बस, ठीक है। समझाता हूँ कि ये है क्या। सपोज जैसे हमारे पास ये था, पहला डायग्राम था, हमने समझा था कि all A's are B, all B's are C, all C's are D. नीचे से ऊपर तो सारे केस हमारे ऑल के थे, पर ऊपर से नीचे सम के थे। बट इन पॉसिबिलिटी केस हम ये कह सकते हैं कि all some become, all some become all, sorry जितने भी सम है सारे ऑल में कन्वर्ट हो जाएंगे पॉसिबिलिटी के केस में। समझाता हूँ कि कैसे। देखिए हमने यहाँ बोला ना some D's are C B A, some D's are C. Possibility में मैं ये बोलूँगा there is a possibility all D's become C B A. कैसे? ये डायग्राम अगर मैं ऐसे बना दूं, ऑल एज आर बी है ना, all B's are C, all C's are D, हमने ये डायग्राम बनाया था ना अभी ऑल का। इसी डायग्राम को अगर मैं कुछ इस तरीके से बनाता, देखिए all A's are B, all B's are C, all C's are D, तो ये सारे ओवरलैप कर जाते ना, बी सी डी। जब ये सारे ओवरलैप कर रहे हैं, अगर मैं बोल रहा हूँ ऑल एज आर बी तो ऑल बीज आर ए बी तो होंगे, पर ये कब पॉसिबल है? जब हमारे पास कंक्लूजन में लिखा हुआ आएगा पॉसिबिलिटी। ये केस तभी पॉसिबल है, अदरवाइज हमें इस केस को अप्लाई नहीं करना है, हमें अपना पुराना मेथड ही यूज़ करना है। जब भी कंक्लूजन में पॉसिबिलिटी लिखा हुआ आएगा आपका सम ऑल में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। Okay, thank you student. Next video में हम लोग इसके कुछ क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। Thank you.